STET RESULT और शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली दो बड़े मुद्दे और दोनों पर असमंजस बरकरार। ऐसे में SHIKSHA SUDHAR रोजगार आज आपको सभी परतों से रूबरू कराएगा कि कैसे सरकार और शिक्षा विभाग आलस में पड़ी है और इससे लाखों अभ्यर्थियों की जिंदगी अधर में है। आप हैं SHIKSHA SUDHAR रोजगार के साथ और मैं हूं नीरज। आज हम आपको शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली के नाम पर हो रहे बड़े खेल से रूबरू कराएंगे। आपको ये जानना चाहिए कि शिक्षा विभाग हाई कोर्ट के आदेश के बाद शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली संपन्न कराने के लिए आगे बढ़ा था, पर सरकार और शिक्षा विभाग ने हाई कोर्ट में जो शेड्यूल जारी किया था, जो शेड्यूल पेश किया था, वो शेड्यूल अब किसी काम का नहीं है। आपको जानना चाहिए कि शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली के लिए दो बड़े केस पटना हाई कोर्ट में दाखिल किए गए। केस की सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद पटना हाई कोर्ट ने आदेश दिया कि शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली किसी भी हाल में जल्द से जल्द शुरू की जाए, पर शिक्षा विभाग की तरफ से उदासीन रवैया अपनाया गया और अंत में हार कर अभ्यर्थियों ने फिर से अवमानना का केस पटना हाई कोर्ट में शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक की बहाली संपन्न कराने के लिए दोबारा दाखिल किया। ऐसे में हाईकोर्ट पटना ने ये बड़ा आदेश दिया फिर से कि शेड्यूल पटना हाई कोर्ट में भी प्रस्तुत किया जाए कि कैसे शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक के अभ्यर्थी बहाली प्रक्रिया में भाग लेंगे और कैसे स्कूलों में नजर आएंगे। ऐसे में आज हम आपको शेड्यूल से भी रूबरू कराएंगे कि हाईकोर्ट पटना में शिक्षा के सचिव द्वारा जो शेड्यूल प्रस्तुत किया गया था वो शेड्यूल क्या था और अब शेड्यूल के हिसाब से कुछ भी जब नहीं हुआ और आगे चलकर कोरोना वायरस के आतंक के कारण लॉकडाउन की स्थिति है, ऐसे में आगे क्या प्रक्रिया अपनाई जाएगी, असमंजस की स्थिति है। हम आपको जो शेड्यूल दिखाएंगे वो लॉकडाउन के पहले का शेड्यूल है और अगर शिक्षा विभाग शेड्यूल के अनुरूप कार्य करती तो अभी तक आधी प्रक्रिया समाप्त हो गई होती। पर शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली की स्थिति आपके सामने है और आप समझ सकते हैं कि अब ये बहाली प्रक्रिया अगस्त से पहले संभव होती नज़र नहीं आती। ऐसे में STET के हिसाब से जो छठे चरण की बहाली होने वाली थी उस बहाली प्रक्रिया को भी रोका गया है, अनिश्चित काल के लिए स्थगित किया गया है। शेड्यूल का क्या मतलब है, कुछ नहीं, ये अब हम आपको प्रस्तुत करेंगे। आप देखेंगे कि हाई कोर्ट पटना में अवमानना का केस हुआ कि शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक की बहाली के संबंध में हाई कोर्ट के आदेश को शिक्षा विभाग ने नहीं माना। ऐसे में शिक्षा विभाग ने पटना हाई कोर्ट में अवमानना के केस में शेड्यूल प्रस्तुत किया कि हम इस अनुरूप से बहाली प्रक्रिया को आगे बढ़ाएंगे, पर शेड्यूल क्या था और बहाली प्रक्रिया कहाँ है, ये आपको सबूतों के साथ हम आपको प्रस्तुत करेंगे और आशा है ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपके स्क्रीन पर सबसे पहले आप देख सकते हैं ये एम जे सी केस है आठ सौ निन्यानवे ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस। दो हज़ार उन्नीस में ये केस किया गया था और इस केस की सुनवाई के बाद एक बड़ा ऑर्डर जारी हुआ जिसमें साफ तौर से कहा गया कि शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली सरकार और शिक्षा विभाग कैसे आगे बढ़ाएगी, इस संबंध में जानकारी दी जाए। और शिक्षा विभाग ने एक शेड्यूल जारी किया। शेड्यूल आपके स्क्रीन पर होगा, आप समझेंगे कि शेड्यूल के हिसाब से अगर बहाली प्रक्रिया होती तो अभी तक बहाली प्रक्रिया अंतिम चरण में होती, पर शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थी अब कहीं नहीं है। आपके स्क्रीन पर ये एफिडेविट है, इसमें आप देख सकते हैं आर के महाजन ने खुद दस्तखत किए हैं। शिक्षा विभाग को हाई कोर्ट के आदेश के बाद ये एफिडेविट और साथ में शेड्यूल जारी करके प्रस्तुत करना पड़ा। शेड्यूल क्या था वो भी हम आपको दिखाते हैं। पहले आप एफिडेविट में शिक्षा के सचिव के दस्तखत देख सकते हैं। ये खबर बस आपको जागरूक करने के लिए दिया जा रहा है। आप हैं SHIKSHA SUDHAR रोजगार के यूट्यूब चैनल पर, मैं हूं नीरज। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। आप वीडियो तो देख लेते हैं, लाइक करना भूल जाते हैं, पर आपके लिए बहुत सारे सबूत और खबरों को सटीक ढंग से प्रस्तुत करने के लिए हमारी टीम बहुत कड़ी मेहनत करती है, इसलिए लाइक तो बनता है। आगे अब आप शेड्यूल देखें। शेड्यूल में साफ तौर से ये लिखा गया है कि बहाली प्रक्रिया एक नियत समय पर शुरू होकर और सही समय पर ख़त्म हो, पर शेड्यूल का अब कोई मतलब नहीं रह गया। कोरोना के प्रकोप के कारण सारी बहाली प्रक्रिया ही अब अनिश्चितता के दौर से गुजर रही हैं। ऐसे में शेड्यूल अब आपके स्क्रीन पर आप देखें, शेड्यूल में लिखा है कि सात ग्यारह दो हज़ार उन्नीस परीक्षा का आयोजन, जो कि STET 2019 में उम्र सीमा विवाद के कारण परीक्षा विलंब होने के कारण आप समझ सकते हैं कि स्थिति का कोई मतलब नहीं रहा। आगे 16 दिसंबर को यह परीक्षा हुई। 16 दिसंबर नियत तिथि से एक सप्ताह के बाद ये परीक्षा हुई। अगर सरकार चाहती तो जल्द से जल्द सभी कार्रवाई को पूरा करती। आपको देखना चाहिए कि 31 दिसंबर 2019 तक रिजल्ट प्रकाशन की बात थी, जो समय फिर से फेल हुआ। परीक्षा फल प्रकाशन के बाद नियोजन इकाई द्वारा आवेदन प्राप्त करने की तिथि दो एक दो हज़ार बीस से इकतीस एक दो हज़ार बीस, एक महीने का समय देने की बात जो है वो भी धरी की धरी रह गई। आप ये भी देखें कि मेधा सूची तैयार करने की जो बात थी एक दो दो हज़ार बीस से पंद्रह दो दो हज़ार बीस तक मेधा सूची तैयार करने की बात सामने आ रही थी। आप समझे कि ये सब तिथि कोरोना प्रकोप से पहले की तिथि थी और जिस तरह से परीक्षा में एक सप्ताह का विलंब हुआ, अगर सरकार शिक्षा विभाग चाहती तो एक सप्ताह के विलंब को अगर जारी भी रखती फिर भी कोरोना प्रकोप से पहले सब कुछ तैयार हो जाता। पर शिक्षा विभाग ने शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों की बहाली में ढीला रवैया अपनाया और अब कोरोना प्रकोप के कारण सब कुछ धूमिल नजर आता है। ऐसे में अखबार ने जो कल बड़ी खबर दी और शिक्षा विभाग शिक्षा मंत्री की तरफ से जो बड़ी बात सामने आई कि बहाली प्रक्रिया छठे चरण की जो बहाली प्रक्रिया अंतिम चरण में थी, उस बहाली प्रक्रिया को अब अनिश्चित काल के लिए स्थगित किया गया है। जब बहाली प्रक्रिया में सिर्फ नियोजन पत्र देना बाकी था, उस बहाली प्रक्रिया को अनिश्चित काल के लिए स्थगित किया गया है। तो आप समझे कि शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक अभ्यर्थियों का क्या होगा। ऐसे में जो अभ्यर्थी STET RESULT और STET RESULT के बाद ये ख्वाब देखते हैं कि वो स्कूलों में नज़र आएंगे, उनका क्या होगा। आप समझे कि पटना हाईकोर्ट में इस संबंध में दो बड़े केस दाखिल किए गए हैं कि स्टेट में व्यापक कदाचार को देखते हुए परीक्षा को रद्द किया जाए और दोबारा परीक्षा ली जाए सही तरीके से। स्टेट परीक्षा में जो व्यापक कदाचार हुए, सोशल मीडिया पर जिस तरह प्रश्न पत्र वायरल हुए, साथ में व्हाट्सएप वीडियो वायरल हुआ जिसमें साफ तौर से कदाचार होते नजर आया, इन सबको देखते हुए इस परीक्षा को सही और सुचारू रूप से दोबारा ले सरकार। इस संबंध में दो बड़े केस SHIKSHA SUDHAR रोजगार द्वारा दायर किए गए हैं। और 14 अप्रैल 2020 के लॉकडाउन खत्म होने के बाद ये देखना होगा कि हाई कोर्ट पटना में केस की सुनवाई अगर होती है तो बड़ी सुनवाई के बाद आगे क्या निर्णय निकल कर आता है। आगे कल के अखबार ने छठे चरण के एसटीईटी के हिसाब से जो बहाली प्रक्रिया अंतिम चरण में थी उसको रोकने की जो बात लिखी है शिक्षा विभाग और शिक्षा मंत्री के आदेश अनुसार, हम उस खबर से भी आपको रूबरू कराते हैं कि कल के अखबार ने क्या लिखा था। शिक्षा मंत्री की तरफ से ये बड़ा बयान जारी किया गया है कि शिक्षक बहाली प्रक्रिया अनिश्चित काल के लिए स्थगित की गई है। सचिवालय से बड़ी खबर आपके स्क्रीन पर, फैसला तीस हजार शिक्षकों की बहाली स्थगित की गई। लिखा है, लॉकडाउन के 14 अप्रैल तक लागू रहने के कारण शिक्षा विभाग ने छठे चरण के माध्यमिक हाई स्कूल तथा उच्च माध्यमिक प्लस टू के तीस हजार शिक्षकों के नियोजन कार्यक्रम को अगले आदेश तक स्थगित करने का निर्णय लिया है। शुक्रवार को विभाग के उप सचिव ने इसकी सूचना जारी की।
हम आपको बता दें कि हिंदुस्तान अखबार ने 30 मार्च के अंक में ही प्रकाशित खबर में इसकी आशंका जताई थी और SHIKSHA SUDHAR रोजगार ने भी इस संबंध में आपको अवगत किया था। उप सचिव के आदेश में कहा गया है कि छठे चरण के नियोजन की कार्रवाई 29 जुलाई 2019 से प्रारंभ होकर 13 अप्रैल 2020 तक पूर्ण होनी है। इसके तहत 11 एवं 13 अप्रैल को अंतिम रूप से चयनित शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटने की बात थी, पर अब इस खबर को देखने के बाद आप समझ चुके होंगे कि तीस हज़ार शिक्षकों की जो बहाली होने वाली थी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में अनिश्चित काल के लिए टाली गई है। अभी आपने देखा कि कैसे छठे चरण की बहाली प्रक्रिया रुकी पड़ी है और स्थगित की गई है। ऐसे में STET RESULT और शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक की बहाली के बाट जोड़े अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर हो सकती है। आगे SHIKSHA SUDHAR रोजगार के केस की सुनवाई जल्द पटना हाईकोर्ट में लॉकडाउन के बाद नज़र रखें और आगे भी हम आपको सभी खबरों से रूबरू कराते रहेंगे। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, साथ देने के लिए। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो।